Redmi 14 Pro, जी हाँ गाइस, Redmi 14 Pro जो कि इसके लीक से के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। अभी ये लो, इसकी लॉन्चिंग नहीं हुई है, कब तक लॉन्चिंग होगी इसके बारे में भी कोई डिटेल नहीं है। आप यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखेंगे अनबॉक्सिंग का। भाई जो स्मार्टफोन अभी तक लॉन्च ही नहीं हुआ उसे आप अनबॉक्स कैसे कर सकते हो? अभी सिर्फ इसके टीजर लॉन्च हुए, अभी टीजर भी नहीं, लीक्स आई हुई है, तो आप अनबॉक्सिंग कर रहे हो यूट्यूब पे। चलिए ठीक है, हमें आपसे कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन भाई मैं आप चाहता हूँ कि आपको सही जानकारी दे सकूँ। इसके कुछ लीक्स हैं जो बाहर आए हुए हैं, उनके बारे में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। कब तक लॉन्च होगा, क्या आ, कौन से डेट होंगे, इसके बारे में मेरे पास जानकारी नहीं है भाई, क्योंकि ऑफिशियली आई नहीं तो मैं जानकारी कहाँ से दूंगा। देखिए इसमें आपको 6.73 इंच का 2K OLED display मिलेगा, इसका रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज है। उसी में आपको 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट आपको देखने को मिलेगा। जो स्क्रीन के टच करते हैं ना, कितना फास्ट काम करता है, तो 240 हर्ट्ज का होता है। यानी जैसे हम स्मार्टफोन किसी भी एप्लीकेशन पर ऐसे टच करें तो जितना फास्ट काम करेगा उसी को बोलते हैं टच सैम्पलिंग रेट। तो उसकी रेट जो है कि 240 हर्ट्ज का दिया गया है। 8 जनरेशन 2 सोर्स का इसमें आपको प्रोसेसर देखने को मिलेगा, क्वालकॉम का, स्नैपड्रैगन का। चार हज़ार दो सौ एम एच की बैटरी या पाँच हज़ार एम एच की बैटरी इसमें मिल सकती है। ये थोड़ा कन्फ्यूजन में है, क्लियर नहीं है। 50 वोल्ट फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलने वाला है। इसी में आपको जो है कि ट्रिपल रियर कैमरा होगा, कैमरा 50 मेगापिक्सल का होगा। फ्रंट में कितने मेगापिक्सल के कैमरे आएंगे इसके बारे में अभी कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं है। इसमें आपको सेल्फी कैमरे के लिए जो है कि होल पंच कटआउट के साथ का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और इसकी अगर हम प्राइस की बात कर लेते हैं तो मान के चलिए सड़सठ हज़ार रुपये तक पड़ सकती है। तो इसमें अभी क्या क्या बाकी रह गया, एक तो कैमरे की अभी फुल इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, प्राइस लगभग है, और बैटरी भी थोड़ी कन्फ्यूजन में है कितने एम एच की बैटरी होने वाली है। लेकिन जो मेन मेन फीचर्स है, जो बाकी सारे फीचर्स हैं वो सेम वही मिलने वाले हैं। किसी वीडियो में मैं देखता हूँ कि 8 जनरेशन 3 का बोल रहे हैं कि क्वालकॉम 8 जनरेशन, जनरेशन 3 का जो है कि प्रोसेसर मिलने वाला है, यानी चिपसेट मिलने वाला है। तो भाई ये बेकार की न्यूज़ है, आपको वो नहीं मिलेगी। इस स्मार्टफोन में 8 जनरेशन 2 सोर्स का ही चिपसेट मिलेगा। ये वीडियो आप रिकॉर्ड के लिए रख लेना, जब लॉन्च होगा, अनबॉक्सिंग होगी, पूरी मैं टीजर दिखाऊंगा आपको, तो अब आपको यकीन होगा कि क्या मैं जो बता रहा हूँ वो रियल है या फेक है।